हे दोस्तों, देखिए आज हम बात करने वाले हैं Vedanta share के बारे में। कल एक मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें बताया था कि छह सौ तक का टारगेट ये कंपनी दिखा सकती है, ये शेयर छह सौ तक जा सकता है। तो कुछ कमेंट भी आ रहे थे कि दिमाग सही है क्या, लेकिन आज ही आप देख रहे होंगे कि छः परसेंट तक की तेज़ी कंपनी में आपको अभी देखने मिल रही है, छः से सात परसेंट की। तो जानते हैं इसका कारण, देखिए क्या कारण है, क्यों ये भाग रहा है शेयर और कहाँ तक जा सकता है। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको शेयर मार्केट की हर अपडेट मिलती है सबसे पहले। तो चलिए देखते हैं इसको। देखिए कंपनी में जो है तीन ज़बरदस्त न्यूज़ निकल के आ रही थी, जिसमें कि बताया गया कि जो कंपनी के ऊपर कर्ज है बारह बिलियन डॉलर का, इसको कर्जा को उतारेगी कंपनी अगले दो से तीन सालों में और जीरो डेप्ट हो जाएगी, बिल्कुल बिल्कुल डेप्ट फ्री कंपनी हो जाएगी। साथ ही साथ जो फॉक्सकॉन के साथ जो इनकी डील चल रही थी उसके लिए इन्होंने इंसेंटिव प्रोग्राम के तहत मैन पावर और लॉजिस्टिक मिलेगा इनको गुजरात में, ये गुजरात में इसका प्लांट लगाएंगे। और इसके अलावा देख लेते हैं नेक्स्ट न्यूज़, देखिए क्या है। और देखिए यहाँ बोला गया है कि ये सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं बिल्कुल। ये देख सकते हैं आप, Foxconn people are working, we are working but this is all done, तो सब फिक्स हो चुका है। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं अनिल अग्रवाल जी ने बताया कि one point three two seven trillion rupees या sixteen point zero five billion जो इनका रेवेन्यू है वो अभी जनरेट होता है। और जो ये रेवेन्यू है पिछले साल से ये देखिए अभी इस साल जो बढ़ा है आठ सौ अस्सी बिलियन रुपीज़ बढ़ा है। तो बहुत शानदार एक ग्रोथ देखने को मिली है। और अगले दो से तीन सालों में दो से तीन सालों में ये इसको पचास बिलियन डॉलर तक ले जाने की कोशिश कर रहे हैं और हर साल लगभग डबल करेंगे ये इसको। तो दो हज़ार तेईस तक पचास बिलियन डॉलर ये पहुंच जाएगा। ये देखिए Vedanta expect annual revenue to double, मतलब हर साल ये अपने रेवेन्यू को डबल करेंगे और ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जंप पहुंचेगा ये पचास बिलियन डॉलर तक अगले दो से सॉरी दो साल में। तो बहुत शानदार ये न्यूज़ आई थी, जिस कारण आज जो है कंपनी आपको भागती हुई भी दिखाई दी है और आने वाले चार से पाँच महीने में ही देखिएगा छह सौ के टारगेट आपको ये दिखाएगी। और रही बात डिविडेंड की, तो डिविडेंड भी इसमें मिलना लगभग लगभग तय है। तो दोस्तों आज की न्यूज़ यही थी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।